आज हम Networkexternalities करने जा रहे हैं। इसके अंदर दो चीज़ें कवर करेंगे, Bandwagon effect and snob effect. बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है दोनों। नॉर्मली हम क्या मानते हैं? नॉर्मली हम ऐसा मानते हैं कि अगर हम किसी सामान की डिमांड करेंगे तो इसका कोई लेना देना नहीं है कि दूसरा इंसान किस सामान की डिमांड कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो नॉर्मली हम ऐसा मानते हैं, हम किसी सामान की डिमांड करेंगे तो वो बस हमसे ही रिलेटेड है, दूसरा उस सामान की कितनी डिमांड कर रहा है उससे रिलेटेड नहीं है। जब हम डिमांड की बात करते हैं तो अक्सर हम ऐसी बातें मान के चलते हैं, पर रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता है। रियल लाइफ में हम किसी सामान की कितनी डिमांड करेंगे वो इस बात से भी अफेक्ट होता है कि दूसरे लोग उस सामान की कितनी डिमांड करते हैं। तो इसमें इसी को हम नेटवर्क एक्सटर्नैलिटी कहते हैं। किसी एक इंडिविजुअल की जो यूटिलिटी है किसी सामान को लेके, किसी एक इंडिविजुअल की जो इच्छा है कि वो उस सामान को खरीदे कि ना खरीदे, कितना खरीदे, वो डिपेंड करता है इस बात पर भी कि दूसरे लोग कितना खरीद रहे हैं। जैसे एक एग्जाम्पल है, एक कंज्यूमर है, उसकी जो टेलीफोन की डिमांड होगी वो डिपेंड करेगा इस बात पर भी कि दूसरे लोगों के पास में टेलीफोन कनेक्शन है कि नहीं। सिर्फ हम लोग टेलीफोन, अगर एक इंसान है हम, तो सिर्फ हम टेलीफोन खरीद के क्या करेंगे अगर बाकियों के पास नहीं है। तो यहाँ पे हमारे टेलीफोन की डिमांड डिपेंड करेगी इस बात पे कि दूसरे लोगों के पास में टेलीफोन कनेक्शन है कि नहीं, दूसरे लोगों की टेलीफोन की डिमांड पे डिपेंड करेगा। दूसरी बात है इससे रिलेटेड, वो है कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स को लेके। अब इसमें क्या है, इसमें है कि अगर ज़्यादा लोगों के पास में, अगर बहुत सारे लोगों के पास में सीडी प्लेयर्स हैं, बहुत सारे लोगों के पास में सीडी प्लेयर्स हैं, तो ऐसी सिचुएशन में सीडी स्टोर खोलने की जो इच्छा है लोगों की वो बढ़ जाएगी, सीडी की मैन्युफैक्चरिंग बढ़ जाएगी। तो एक काम होने की वजह से दूसरी चीज़ हो रही है। सीडी प्लेयर्स क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास में था तो सीडी स्टोर खोलने की डिज़ायर बढ़ जाएगी, सीडी मैन्युफैक्चरिंग की डिज़ायर बढ़ जाएगी। ठीक है, अब हम आते हैं अपने Bandwagon effect पे। बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है हमारे दोनों। अब Bandwagon effect का क्या मतलब है, क्या होता है ये? तो इसका मतलब होता है कि लोगों का जो डिमांड होगा किसी सामान को लेके, एक इंडिविजुअल का किसी सामान को लेके जो डिमांड होता है वो कई बार इस बात पे डिपेंड करता है कि बाकी लोग उस सामान को बहुत ज़्यादा खरीद रहे हैं। अगर बाकी लोग किसी सामान को बहुत ज़्यादा खरीद रहे हों और इस वजह से हम भी उस सामान को खरीद रहे हैं, अगर बाकी लोग इसको नहीं खरीद रहे होते तो हम भी नहीं खरीदते, बाकी लोग ज़्यादा खरीद रहे हैं तो हम भी खरीदने लगे, बाकी लोग कम खरीदेंगे तो हम भी डिमांड रिड्यूस कर देंगे। अगर ऐसा इफेक्ट है तो इसको हम Bandwagon effect कहेंगे। अब इसमें क्या होता है कि कोई चीज़ फैशन में है, कोई चीज़ ट्रेंड में है, तो इस वजह से कोई चीज़ क्योंकि फैशन में है तो कई सारे लोग उसका इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं कि बाकी सारे लोग कर रहे हैं तो हम भी करेंगे, ऐसा करके। और जो मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग एजेंसीज होती हैं, जो मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग जो स्ट्रैटेजीज होती हैं, उनका ऑब्जेक्टिव ही होता है कि वो इस इफेक्ट को क्रिएट कर सकें, वो लोगों को बता सकें कि देखो बाकी लोग कितना ज़्यादा इस सामान को खरीद रहे हैं तो आप भी करो। तो वो इसी इफेक्ट को क्रिएट करना चाहते हैं। अब इसका एक एग्जाम्पल है, इसमें देखो एग्जाम्पल में अगर इसका लें तो क्या हो जाएगा, जैसे ब्लू जीन्स का बड़ा फैशन चला था एक टाइम पे, बड़े सारे लोग ब्लू जीन्स पहनने लगे थे, तो जो लोग पहले नहीं भी पहनते थे उन्होंने भी शुरू कर दिया। फिर रिप्ड जीन्स की बात करें तो उसको लेके भी कुछ ऐसा ही इफेक्ट देख सकते हैं हम। काफ़ी लोगों ने पहनना शुरू किया तो जो लोग नहीं भी पहनते थे उन्होंने भी शुरू कर दिया उसको पहनना। तो इसका मतलब है कोई चीज़ अगर फैशन में है तो उसकी वजह से हमने उस सामान को ख़रीदा है, बाकी लोग खरीद रहे हैं तो हमने भी खरीद लिया, इस तरह से है। अब इसको अगर हम डायग्राम से देखें तो अगर हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं, किसी भी जगह पे अगर किसी सामान की डिमांड बहुत कम हो रही है तो ऐसी सिचुएशन में बाकी लोग एनकरेज नहीं होंगे उस सामान को खरीदने के लिए। जब कम लोग खरीद रहे हैं तो बाकी लोग, नए लोग उस सामान को नहीं खरीदना चाहेंगे, तो डिमांड का मान लेते हैं इतना है। जब हमने ऑब्जर्व किया कि उस सामान को ज़्यादा लोग खरीदने लगे तो हमको लगेगा हमें भी खरीदना चाहिए। तो ऐसे सिचुएशन में जब बाकी लोग ज़्यादा खरीद रहे हैं तो उसका डिमांड कर्व भी राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। पहले अगर दस हज़ार खरीदते थे तो कम डिमांड थी, नए लोग नहीं खरीदना चाह रहे थे इतना कि क्या फ़ायदा है खरीद के। जब दस से बीस हो गया तो बाकी लोग जो पहले नहीं खरीदते थे उन्होंने भी खरीदना शुरू कर दिया, चाहे उनके लिए उस सामान का एक्चुअली कोई वैल्यू ना भी हो, पर क्योंकि बाकी लोग खरीद रहे हैं तो खरीद लिया। तो ऐसा करके डिमांड कर्व हमारा शिफ्ट हो गया, बढ़ गया। अब ये जो डिमांड बढ़ा है इसका प्राइस से कोई कनेक्शन नहीं है, इसका कनेक्शन सिर्फ इस बात से है कि बाकी लोग खरीद रहे हैं तो हम भी खरीदेंगे। जब उस सामान के बायर्स और ज़्यादा बढ़ गए तो वो चीज़ और ज़्यादा फैशन में आ गई, और ज़्यादा फैशन में आई तो उसकी वजह से जो लोग और अभी नहीं खरीद रहे थे उन सबने भी खरीदना शुरू कर दिया, फिर डिमांड बढ़ गया। इसी तरह से और ज़्यादा होने पे और ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो ये आगे जाता जाएगा।
तो ये जो शिफ्ट है वो शिफ्ट एक्चुअली इस वजह से है क्योंकि ज़्यादा कंज्यूमर्स आ रहे हैं, उस सामान को ख़रीद रहे हैं, वो सामान फैशन में आ चुका है, इस वजह से बाकी लोगों और लोगों ने भी ख़रीदना शुरू कर दिया जो पहले नहीं खरीदते थे, उनके लिए उस सामान का वैल्यू था नहीं। अब जब लोगों को समझ आ गया कि अच्छा इस सामान को इतना खरीदा जाता है, जितना भी खरीदा जाता है, तो Bandwagon effect तो होगा ही होगा। इसके अलावा किसी सामान को कितना खरीदा जाएगा वो इस बात पे भी डिपेंड करता है कि उस सामान का प्राइस क्या है। अब ये तो हम जानते ही हैं। तो अगर हम माने किसी सामान का प्राइस हंड्रेड है और उस हंड्रेड प्राइस पे उस सामान को इतना खरीदा जाता है, तो अगर उस सामान का प्राइस कम होगा, पचास हो गया, तो उस सामान को ज़्यादा खरीदा जाएगा, इतना खरीदा जा रहा है, हंड्रेड पे बीस और पचास पे पच्चीस खरीदा जा रहा है। तो हम देख सकते हैं यहाँ पे ये जो डिमांड बढ़ा है ये प्राइस की वजह से बढ़ा है। प्राइस कम हुआ तो डिमांड बढ़ गया, ये तो इसकी वजह से हुआ है। तो इस वजह से इस डिमांड में जो चेंज आया है, जो डिमांड प्राइस की वजह से आया है, तो वो हम प्राइस इफेक्ट कह देते हैं। तो ये twenty to twenty five price effect की वजह से चेंज आया है। पर रियल लाइफ में हमने बोला जब फिफ्टी हुआ प्राइस कम हो गया प्राइस, तो उस सामान को खरीदने वाले बहुत सारे हो गए। जब सामान को बहुत ज़्यादा लोग खरीदने लगे तो फिर जो लोग नहीं भी खरीदते थे उनको लगा ये चीज़ तो फैशन में है, हम भी खरीदेंगे। तो इस वजह से एक्चुअली वो तो इतना बढ़ना चाहिए था, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव आना चाहिए था प्राइस इफेक्ट की वजह से, पर असल में सिर्फ इतना नहीं हुआ, वो ट्वेंटी टू फोर्टी बढ़ गया, क्योंकि जो लोग पहले नहीं भी खरीदते थे क्योंकि उनको वो सामान इतना यूज़फुल नहीं लग रहा था, उनके लिए उतना यूज़ नहीं था उस सामान का, अब वो भी सिर्फ फैशन में आने की वजह से सामान के वो भी खरीदने लगे। तो इतना तो प्राइस की वजह से हुआ, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव तो प्राइस की वजह से हुआ, तो हम बोलते हैं प्राइस इफेक्ट। अब ये बाकी क्यों बढ़ गया, ये इतना क्यों बढ़ गया, तो हम बोलते हैं ये है Bandwagon effect. इसका प्राइस से कोई कनेक्शन नहीं है, ये सिर्फ इसलिए है कि बाकी लोग खरीद रहे हैं तो हम भी खरीद रहे हैं। तो एक तो ये चीज़ है। दूसरा इफेक्ट है जिसको हम Snob effect कहते हैं। ये भी बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। Snob effect होता है और ये तब अराइज होगा, नॉर्मली ऐसा होता है कि अगर कुछ सामान ऐसे होंगे जो प्रेस्टीज से जुड़े होते हैं, जो प्रेस्टीज से जुड़े होते हैं, तो कुछ सामान हम ऐसा देखेंगे कि वो कम से कम लोगों के पास में है, यूनिक है। तो अगर वो वाले सामान ज़्यादा लोगों के पास में आने लगेंगे तो फिर उसका प्रेस्टीज वैल्यू डाउन हो जाएगा और फिर हम उसे नहीं चाहेंगे, ये तो सबके पास है ऐसा सोच के उसको हम नहीं खरीदना चाहेंगे। पर क्योंकि कुछ चीज़, कोई चीज़ बहुत कम लोगों के पास में है तो हम चाहेंगे हमें भी चाहिए क्योंकि उसका प्रेस्टीज वैल्यू ऊपर है।
ठीक है, तो ये Bandwagon effect का बिल्कुल उल्टा इफेक्ट है। Snob effect Bandwagon effect का बिल्कुल उल्टा इफेक्ट है। अब इसका क्या एग्जाम्पल है? इसका एग्जाम्पल है कि अगर माने कोई लग्जरी कार है, लग्जरी कार लोग क्यों खरीदते हैं? प्रेस्टीज की वजह से, क्योंकि सब लोगों के पास नहीं है, तो इस वजह से कई सारे लोग उसको खरीदना चाहते हैं। अगर वो गाड़ियां ज़्यादा लोगों के पास में आ जाएंगी तो फिर नहीं ज़्यादा लोग खरीदना चाहेंगे उसको। अगर थोड़े ज़्यादा लोगों के पास में वो गाड़ियां आ जाएं तो जो लोग सामान इस वजह से खरीद रहे थे कि वो यूनिक है, कम लोगों के पास में है, वो लोग एनकरेज नहीं होंगे उसको खरीदने के लिए कि ये तो भाई बहुत लोगों के पास में है। तो प्रेस्टीज से जुड़ी जो चीज़ें हैं उसका वैल्यू कम हो जाता है या उसका यूटिलिटी कम हो जाता है लोगों के लिए अगर वो सामान ज़्यादा लोगों के पास में है। जितने कम लोगों के पास में होगा उस सामान का प्रेस्टीज वैल्यू उतना ज़्यादा हाई होगा। अब हम इसको देखते हैं डायग्राम से। अब देखो यहाँ क्या हुआ, यहाँ पे हम दिखा रहे हैं कि जब कोई सामान बहुत कम लोगों के पास में था, प्राइस बहुत हाई था, तो ज़्यादा लोग अफोर्ड ही नहीं कर सकते थे, बहुत कम लोगों के पास में था, तो उस सामान का प्रेस्टीज वैल्यू बहुत हाई था, प्रेस्टीज वैल्यू बहुत हाई था, तो इस वजह से उस सामान का डिमांड हो रहा था, उस सामान का इतना डिमांड हो रहा था। अब जब वो सामान ज़्यादा लोगों के पास में आ गया तो डिमांड कर्व, ठीक है, शिफ्ट हो गया लेफ्ट की तरफ। जब वो सामान ज़्यादा लोगों के पास में आ गया तो ऐसे केस में डिमांड कर्व लेफ्ट की तरफ शिफ्ट हो गया, क्योंकि कुछ लोग जो सामान इस वजह से खरीदते थे क्योंकि वो सामान यूनिक है, कम लोगों के पास में है, उसके अंदर प्रेस्टीज वैल्यू ज़्यादा है, उन लोगों को अब वो सामान खरीदने में कोई फ़ायदा नज़र नहीं आएगा, उनकी यूटिलिटी उस सामान को लेके कम हो जाएगी। तो इस वजह से हमारा डिमांड कर्व लेफ्ट की तरफ शिफ्ट हो गया। अब जब वो सामान और ज़्यादा लोगों के पास में आ गया तो फिर उसका जो Snob effect है वो और ज़्यादा देखने में आएगा। जो लोग हैं जो सामान को प्रेस्टीज के लिए खरीदते थे वो उस सामान को खरीदना और भी कम कर देंगे। तो ऐसा होते होते हम देखेंगे डिमांड कर्व लेफ्ट की तरफ आता जाएगा। जितने ज़्यादा लोगों के पास में वो सामान है उसका प्रेस्टीज वैल्यू उतना कम है और उस सामान को प्रेस्टीज के लिए उतना कम खरीदा जाएगा। तो इस तरह से ये ऐसे काम करता है। अब तो अब क्या होता है, हमने इन सारे जो कर्व्स हैं उस पे ए बी सी डी जो पॉइंट्स हैं, A B C E actually, तो ये जो पॉइंट्स हैं इसको हमने ज्वाइन कर दिया। तो अब जो हमारा डिमांड कर्व है दैट इज़ डी एम। तो ये जो हमारा डिमांड कर्व है, ये डिमांड कर्व।
Snob effect को इनकॉर्पोरेट करते हुए बनाया गया है। अब ये वाला रियल वाला केस था, जो रियल डिमांड कर्व होता, अलग अलग प्राइस पे अलग अलग डिमांड होनी चाहिए थी, ये वो वाला है। तो अब क्या हो रहा है, इसको देखते हैं एक बार हम। अब देखो क्या हो रहा है। तो जब प्राइस थर्टी फाइव था तो डिमांड टेन होता नॉर्मली, तो उस टाइम पे इतना होता। जब प्राइस घट के फिफ्टीन हो जाता तो उस केस में हमारा डिमांड फिफ्टी हो जाना चाहिए था। डिमांड फिफ्टी, क्योंकि देखो ये डिमांड कर्व हमारा डी वन वाला जो डिमांड कर्व है, तो डी वन पे ए पॉइंट पे हम पहले थे क्योंकि प्राइस थर्टी फाइव था, डिमांड टेन था, तो उसी के इस वाले पॉइंट पे हम बाद में आ जाने चाहिए थे अगर Snob effect काम नहीं करता। तो ऐसे केस में जब फिफ्टीन प्राइस होता तो डिमांड फिफ्टी हो जाना चाहिए था, पर हुआ नहीं ऐसा कहीं। तो ये जो दिख रहा है ना हमको टेन टू फिफ्टी, ये जो असर होता रियली वो प्राइस इफेक्ट की वजह से होता, पर ये तो हुआ ही नहीं। फिफ्टीन पे तो डिमांड सी पॉइंट तक ही रह गई, थर्टी तक ही रह गई। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इस वजह से हुआ, ये जो एक्स्ट्रा डिमांड है ये डिमांड अब कम हो गई क्योंकि इस सामान को ज़्यादा लोगों ने ख़रीदना शुरू कर दिया, ज़्यादा लोगों ने ख़रीदना शुरू कर दिया, उसकी वजह से जो लोग इस सामान को इसलिए ख़रीदा करते थे कि इस सामान का प्रेस्टीज वैल्यू है, उन्होंने अपनी डिमांड को कम कर दिया। तो जब प्राइस कम हुआ, ज़्यादा लोगों ने सामान खरीदना शुरू कर दिया, उस सिचुएशन में उन लोगों ने अपनी डिमांड को घटा दिया, इतना कम कर दिया। तो एक्चुअली डिमांड टेन टू फिफ्टी चली जानी चाहिए थी प्राइस इफेक्ट की वजह से, पर डिमांड सिर्फ टेन टू थर्टी ही आई, क्योंकि वो जो एक्स्ट्रा बढ़ना चाहिए था वो बढ़ा ही नहीं Snob effect की वजह से, क्योंकि उस सामान का प्रेस्टीज वैल्यू डाउन हो गया। ठीक है, तो ये दो इफेक्ट है हमारे, snob effect and bandwagon effect.